हेलो गाइस, स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with Aman Cool में। तो आज हम अपने काव्य खंड का chapter जो आपकी पोएम है kaidi aur kokila, जिसके लेखक है माखन लाल चतुर्वेदी, उसे हम उसका सारांश करना स्टार्ट करेंगे। आपको पता है हमने गद्य खंड के दोनों chapter जो आपके आ रहे हैं वो कर लिए हैं। आज हम काव्य खंड का पहला kaidi aur kokila करेंगे। तो सबसे हम पहले कविता का सारांश, कविता में क्या है वो जान लेंगे। ये कविता आपको पता है अंग्रेजी शासन के शोषण तंत्र को प्रकट करने तथा उनके विरोध में जनता को उत्साहित करने हेतु लिखी गई है और ये जेल में लिखी गई है एक लेखक के द्वारा। भारतीय स्वतंत्रता सेनानियों के साथ अंग्रेज शासकों ने क्रूरता यानी बहुत बुरा व्यवहार किया है। उन्होंने भारतीयों को अपने दमन चक्र व बर्बरता रूप पूर्ण नीतियों से तरह तरह की यातनाएं दी। कवि ने जेल में अकेले रहकर उदास जीवन व्यतीत किया। तब उन्होंने कोयल से अपने दिल के दुख, असंतोष के भाव प्रकट किए। कोयल जब आधी रात में मधुर स्वर में बोलती थी तो कवि को ऐसा प्रतीत होता कि वह सारे देश को एक कारागार के रूप में देखने लगी है और मधुर गीत गाने के स्थान पर वह मुक्ति के लिए चीखने लगी है। फिर कवि कोकिला से पूछते हैं, वह बार बार क्यों कूकती है, ये किसका संदेश लाई है? देशभक्तों और स्वतंत्रता सेनानियों को डाकू, चोरी और बदमाशों के लिए बनाई जेलों में बंद कर अंग्रेजों ने उन पर तरह तरह के अत्याचार ढाए हैं। क्या कोकिला भी स्वयं को कैदी अनुभव करती है? अंग्रेजों ने देशभक्तों को हथकड़ियाँ में जकड़ दिया है। उनके बलपूर्वक मजदूरों पर कार्य कराया जाता है। कोयल काले रंग की थी तथा विदेशी शासन भी काला था। कवि की काल कोठरी भी काली थी, टोपी भी काली थी, कंबल भी काला था और पहरेदार की हुंकार भी काले नागों की समान काली थी। कवि का संसार बस दस फुट की कोठरी ही था, जहां उसका रोना भी गुनाह था, यानी रोने पर भी आ, कोई सजा थी। जेल में बस कष्ट ही कष्ट थे। फिर भी गांधी जी के आह्वान पर देश की स्वतंत्रता के लिए कवि और सभी देश प्रयत्नशील देशभक्त प्रयत्नशील थे। अब इसी पर आधार शब्दार्थ, ये हमने कविता के जो भी आपको है वो हमने पढ़ लिया। अब हम इसके शब्दार्थ देख लेते हैं। बटमार यानी या रास्ते में यात्रियों को लूट लेने वाला, हुकंती यानी हुकार, बयाल यानी साप्रणी, मोहन यानी मोहनदास करमचंद गांधी अर्थात महात्मा गांधी, मीट मोट खींचना यानी कोल्हू का चरस चलाना, हिमकर यानी चंद्रमा, मोट यानी पूस, चरसा यानी चमड़े का डोल जिससे कुएं आदि से पानी निकलता जाता है, कोकिल यानी कोयल, तम यानी अंधेरा, रजनी यानी रात, दावानल यानी जंगल की आग, जुआ यानी बैलों के कंधे पर रखी जाने वाली लकड़ी, वेदना दुख, मृदुल यानी कोमल, आली यानी सखी और कमली यानी कंबल। तो ये आपकी कविता का सारांश और उसके शब्दार्थ हो जाएंगे। अब हम उसके एमसीक्यू क्वेश्चंस करेंगे, फिर हम पद्यांश पर आधारित प्रश्न करेंगे, यानी आपको पोएम दे रखी होती है, आती है ना ऐसे एग्जाम में, एंड फिर क्वेश्चंस दे रखे होते हैं, उन्हें हम कैसे सॉल्व करते हैं वो हम अब करेंगे। तो चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक ज़रूर करिए, दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करिए। Thanks for watching you, bye bye guys.